कहानियों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आइए सुनते हैं MunshiPremchand द्वारा लिखी गई कहानी, Manovriti. एक सुंदर युवती प्रातःकाल गांधी पार्क में बिल्लोर के बेंच पर गहरी नींद में सोई पाई जाए, यह चौंका देने वाली बात है। सुंदरियाँ पार्कों में हवा खाने आती हैं, हंसती हैं, दौड़ती हैं, फूल पौधों से खिलती हैं, किसी का इधर ध्यान नहीं जाता। लेकिन कोई युवती रविश के किनारे वाले बेंच पर बेखबर सोए, वह बिल्कुल गैर मामूली बात है, अपनी ओर बलपूर्वक आकर्षित करने वाली। रविश पर कितने आदमी चहलकदमी कर रहे हैं, बूढ़े भी जवान भी, सभी एक क्षण के लिए वहीं ठिठक जाते हैं। एक नजर वह दृश्य देखते हैं और तब चले जाते हैं। युवक वृंद रहस्य भाव से मुस्काते हुए, वृद्ध जन चिंता भाव से सिर हिलाते हुए और युवतियाँ लज्जा में आँखें नीचे किए हुए। बसंत और हाशिम निक्कर और बनियान पहने नंगे पांव दौड़ कर रहे हैं। बड़े दिन की छुट्टियों में ओलंपियन रेस होने वाले हैं। दोनों उसी की तैयारी कर रहे हैं। दोनों इस स्थल पर पहुंचकर रुक जाते हैं और दबी आँखों से युवती को देखकर आपस में ख्याल दौड़ाने लगते हैं। बसंत ने कहा, इसे और कहीं सोने की जगह न मिली। हाशिम ने जवाब दिया, कोई वैश्या है, लेकिन वैश्याएँ भी तो इस तरह बेशर्मी नहीं करती। वैश्या अगर बेशर्म न हो तो वह वैश्या नहीं। बहुत सी ऐसी बातें हैं जिनमें कुलवधु और वैश्या दोनों एक व्यवहार करती हैं। कोई वैश्या मामूली तौर पर सड़क पर सोना नहीं चाहती। रूप छवि दिखाने का नया आर्ट है। आर्ट का सबसे सुंदर रूप छिपाव है, दिखाव नहीं। वैश्या इस रहस्य को खूब समझती है। उसका छिपाव केवल आकर्षण बढ़ाने के लिए है, हो सकता है, मगर केवल यहाँ सो जाना यह प्रमाणित नहीं करता कि यह वैश्या है। इसकी मांग में सिंदूर है। वैश्याएँ अवसर पड़ने पर सौभाग्यवती बन जाती हैं। रात भर प्याले के दौर चले होंगे, काम क्रीड़ाएँ हुई होगी, अवसाद के कारण ठंडक पाकर सो गई होगी। मुझे तो कुलवधु सी लगती है। कुलवधु पार्क में सोने आएगी, हो सकता है घर से रूठ कर आई हो। चलकर पूछी क्यों न ले, निरे अहमक हो, बगैर परिचय के आप किसी को जगह कैसे सकते हैं। अजी चलकर परिचय कर लेंगे, उल्टे और एहसास जताएँगे। और जो कहीं झिझक दे, झिझकने की कोई बात भी हो, उससे सौजन्य और सहृदयता में डूबी हुई बातें करेंगे। कोई युवती ऐसी गत यौवनाएँ तक तो रस भरी बातें सुनकर फूल उठती हैं। यह तो नव यौवना है। मैंने रूप और यौवन का ऐसा सुंदर संयोग नहीं देखा था। मेरे हृदय पर तो यह रूप जीवन पर्यंत के लिए अंकित हो गया, शायद कभी न भूल सकूँ।
मैं तो फिर भी यही कहता हूँ कि कोई वैश्या है, रूप की देवी वैश्या भी हो, उपास्य है। यहीं खड़े खड़े कवियों की सी बातें करोगे? जरा वहाँ तक चलते क्यों नहीं? केवल खड़े रहना, पास तो मैं डालूँगा। कोई कुलवधु है, कुलवधु पार्क में आकर सोए तो इसके सिवा कोई अर्थ नहीं कि वह आकर्षित करना चाहती है, और यह वैश्या मनोवर्ती है। आजकल की युवतियाँ भी तो फॉरवर्ड होने लगी हैं। फॉरवर्ड युवतियाँ युवकों से आँखें नहीं चुराती, हाँ, लेकिन है कुलवधु। कुलवधु से किसी तरह की बातचीत करना मैं बेहुदगी समझता हूँ। तो चलो फिर दौड़ लगाएँ। लेकिन दिल में वह मूर्ति दौड़ रही है। तो आओ बैठे, जब वह उठकर जाने लगे तो उसके पीछे चले। मैं कहता हूँ वैश्या है और मैं कहता हूँ कुलवधु है। तो दस दस की बाजी रही। दो वृद्ध पुरुष धीरे धीरे ज़मीन की ओर ताकते आ रहे हैं, मानो खोई जवानी ढूंढ रहे हों। एक की कमर झुकी, बाल काले, शरीर स्थूल, दूसरे के बाल पके हुए पर कमर सीधी। एक गहरा शरीर, दोनों के दांत टूटे पर नकली लगाए। दोनों की आँखों पर ऐनक, मोटे महाशय वकील हैं, छरहरे महोदय डॉक्टर। वकील, देखा यह बीसवीं सदी का करामात। डॉक्टर, जी हाँ देखा, हिंदुस्तान दुनिया से अलग तो नहीं है, लेकिन आप इसे शिष्टता तो नहीं कह सकते। शिष्टता की दुहाई देने का अब समय नहीं है। है किसी भले घर की लड़की। वैश्या है साहब, आप इतना भी नहीं समझते। वैश्या इतनी फूहड़ नहीं होती और भले घर की लड़की फूहड़ होती है। नई आज़ादी है, नया नशा है। हम लोगों की तो बुरी भली कट गई, जिनके सिर आएगी वह झेलेंगे। ज़िंदगी जहन्नुम से बदतर हो जाएगी। अफसोस, जवानी रुखसत हो गई, मगर आँखें तो नहीं रुखसत हो गई, वह दिल तो नहीं रुखसत हो गया। बस आँखों से देखा करो, दिल जलाया करो। मेरा तो फिर से जवान होने को जी चाहता है। सच पूछो तो आजकल के जीवन में ही ज़िंदगी की बहार है। हमारे वक्तों में तो कहीं कोई सूरत ही नज़र नहीं आती थी। आज तो जिधर जाओ हुस्न ही हुस्न के जलवे हैं। सुना, युवतियों को दुनिया में जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा नफरत है वह बूढ़े मर्द हैं। मैं इसका कायल नहीं। पुरुष को जोहर उसकी जवानी नहीं, उसका शक्ति संपन्न होना है। कितने ही बूढ़े जवानों से ज़्यादा से ज़्यादा कड़ियल होते हैं। मुझे तो आए दिन इसके तजुर्बे होते हैं। मैं ही अपने को किसी जवान से कम नहीं समझता। यह सब सही है, पर बूढ़ों का दिल कमज़ोर हो जाता है। अगर यह बात न होती तो इस रमणी को इस तरह देखकर हम लोग यूँ न चले जाते। मैं तो आँख भर देख भी न सका। डर लग रहा था कि कहीं उसकी आँखें खुल जाए और वह मुझे ताकते देख ले तो दिल में क्या समझे। खुश होती कि बूढ़े पर भी उसका जादू चल गया।
अजी रहने भी दो। आप कुछ दिनों आकोसा को सेवन कीजिए। चंद्रोदय खाकर देख चुका, सब लुटने की बातें हैं। मंकी ग्लैंड लगवा लीजिए ना। आप इस युवती से मेरी बात पक्की करा दें, मैं तैयार हूँ। हाँ यह है मेरा जिम्मा, मगर हमारा भाई हिस्सा भी रहेगा। अर्थात अर्थात यह कि कभी कभी मैं भी आपके घर आकर अपनी आँखें ठंडी कर लिया करूँगा। अगर आप इस इरादे से आए तो मैं आपका दुश्मन हो जाऊँगा। ओहो, आप तो मंकी ग्लैंड का नाम सुनते ही जवान हो गए। मैं तो समझता हूँ यह भी डॉक्टरों ने लूटने का एक लटका निकाला है, सच। अरे साहब, इस रमणी के स्पर्श में जवानी है। आप हैं किस फेर में? उसके एक एक अंग में, एक एक मुस्कान में, एक एक विलास में जवानी भरी हुई। न सो मंकी ग्लैंड, न एक रमणी का बाहुपास। अच्छा कदम बढ़ाइए, मुवक्किल आकर बैठे होंगे। यह सूरत याद रहेगी। फिर आपने याद दिला दी। वह इस तरह सोई है, इसलिए कि लोग उसके रूप को, उसके अंग विन्यास को, उसके बिखरे हुए केसों को, उसकी खुली हुई गर्दन को देखें और अपनी छाती पीटें। इस तरह चले जाना उसके साथ अन्याय है। वह बुला रही है और आप भागे जा रहे हैं। हम जिस तरह दिल से प्रेम कर सकते हैं, जवान कभी कर सकता है। बिल्कुल ठीक। मुझे तो ऐसी औरतों से साबिका पड़ चुका है, जो रसिक बूढ़ों को खोजा करती है। जवान तो छिरोरे, उच्च श्रृंखल, अस्थिर और गर्वीले होते हैं। वे प्रेम के बदले कुछ चाहते हैं। यहाँ निस्वार्थ भाव से आत्मसमर्पण करते हैं। आपकी बातों से दिल में गुदगुदी हो गई। मगर एक बात याद रखिए, कहीं उसका कोई जवान प्रेमी मिल गया तो तो मिला करे। यहाँ ऐसों से नहीं डरते। आपकी शादी की कुछ बातचीत थी तो? हाँ थी, मगर जब अपने लड़के दुश्मनी पर कमर बांधे तो क्या हो? मेरा लड़का यशवंत तो बंदूक दिखाने लगा। यह जमाने की खूबी है। अक्टूबर की धूप तेज हो चली थी। दोनों मित्र निकल गए। दो देवियाँ, एक वृद्धा, दूसरी नवयौवना पार्क के फाटक पर मोटर से उतरी और पार्क में हवा खाने आई। उनकी निगाह भी उस नींद की मारी युवती पर पड़ी। वृद्धा ने कहा, बड़ी बेशर्म है। नवयौवना ने तिरस्कार भाव से उसकी ओर देखकर कहा, ठाठ तो भले घर की देवियों के हैं। बस ठाठ ही देख लो। इसी से मर्द कहते हैं, स्त्रियों को आज़ादी न मिलनी चाहिए। मुझे तो वैस्या मालूम होती है, वैस्या ही सही, पर उसे इतनी बेशर्मी करके स्त्री समाज को लज्जित करने का क्या अधिकार है? कैसे मज़े से सो रही है, मानो अपने घर में है। बेहयाई है, मैं पर्दा नहीं चाहती, पुरुषों की गुलामी नहीं चाहती, लेकिन औरतों में जो गौरवशीलता और सलज्जता है, उसे नहीं छोड़ती। मैं किसी युवती को सड़क पर सिगरेट पीते देखती हूँ तो मेरे बदन में आग लग जाती है। उसी तरह आंधी का जम्फर भी मुझे नहीं सुहाता। क्या अपने धर्म की लाज छोड़ देने ही से साबित होगा कि हम बहुत फॉरवर्ड हैं? पुरुष अपनी छाती या पीठ खोले तो नहीं घूमते। इसी बात पर बाई जी, जब मैं आपको आड़े हाथों लेती हूँ तो आप बिगड़ने लगती हैं। पुरुष स्वाधीन है, वह दिल में समझता है कि मैं स्वाधीन हूँ, वह स्वाधीनता का स्वांग नहीं भरता। स्त्री अपने दिल में समझती रहती है कि वह स्वाधीन नहीं है, इसलिए वह अपनी स्वाधीनता को ढोंग कहती है। जो बलवान है, वे अकड़ते नहीं, जो दुर्बल हैं, वही अकड़ करती हैं। क्या आप उन्हें अपने आँसू पहुँचने के लिए इतना अधिकार भी नहीं देना चाहती? मैं तो कहती हूँ, स्त्री अपने को छिपाकर पुरुष को जितना नचा सकती है, अपने को खोलकर नहीं नचा सकती। स्त्री ही पुरुष के आकर्षण की फ़िक्र क्यों करे? पुरुष क्यों स्त्री से पर्दा नहीं करता? अब मुँह न खुलवाओ मीनू, इस छोकरी को जगा कर कह दो, जाकर घर में सोए। इतने आदमी आ जा रहे हैं और यह निर्लज्जा टांग फैलाए पड़ी है। यहाँ नींद कैसे आ गई? रात कितनी गर्मी थी बाई जी, ठंडक पाकर बेचारी की आँखें लग गई हैं। रात भर यहीं रही, कुछ कुछ बदती है। मीनू युवती के पास जाकर उसका हाथ पकड़कर हिलाती है। यहाँ क्यों सो रही हो देवी जी? इतना दिन चढ़ाया, उठकर घर जाओ। युवती आँखें खोल देती है। ओहो, इतना दिन चढ़ाया, क्या मैं सो गई थी? मेरे सिर में चक्कर आ जाया करता है। मैंने समझा शायद हवा से कुछ लाभ हो। यहाँ आई, पर ऐसा चक्कर आया कि मैं इस बेंच पर बैठ गई। फिर मुझे होश न रहा। अब भी मैं खड़ी नहीं हो सकती। मालूम होता है मैं गिर पड़ूँगी। बहुत दवा की पर कोई फ़ायदा नहीं होता। आप डॉक्टर श्यामनाथ को जानती होंगी? वह मेरे ससुर हैं। युवती ने आश्चर्य से कहा अच्छा यह तो अभी इधर ही से गए हैं। सच, लेकिन मुझे पहचान कैसे सकते हैं? अभी मेरा गौना नहीं हुआ है। तो क्या आप उसके लड़के बसंतलाल की धर्मपत्नी हैं? युवती ने शर्म से सिर झुकाकर स्वीकार किया। मीनू ने हंसकर कहा, बसंतलाल तो अभी इधर से गए हैं, मेरा उनसे यूनिवर्सिटी का परिचय है। अच्छा लेकिन मुझे उन्होंने देखा कहाँ है? तो मैं दौड़कर डॉक्टर को खबर दे दूँ? जी नहीं, किसी को न बुलाइए। बसंतलाल भी वहीं खड़ा है, उसे बुला दूँ? तो चलो, अपने मोटर पर तुम्हें तुम्हारे घर पहुँचा दूँ। आपकी बड़ी कृपा होगी। किस मोहल्ले में? बेगमगंज। मिस्टर जयराम के घर। मैं आज ही मिस्टर बसंतलाल से कहूँगी। मैं क्या जानती थी कि वह इस पार्क में आते हैं, मगर कोई आदमी साथ ले लिया होता। किस लिए? कोई ज़रूरत न थी।